वेलकम टू एलेक्ट्रिक वर्क सेंटर आज दोस्तों हम बताने वाले हैं कि अंडरग्राउंड पाइपिंग किस तरह से की जाती है कहां कितनी हाइट पर बोर्ड एमस्पी बॉक्स कैसे लगा जाता है इस वीडियो का अंदर सारी सारी सीजों के बारे में मैं बताने वाला हूं तो वीडियो को सुरुष से अंतक जरूर देखिए आपको सीखने को पुशन पुशन में यह है रूम दोस्तों यहां पर हम करने वाले हैं अंडरग्राउंड प लगेगा इसकी सारे वीडियो में आपको डालूंगा पार्ट वाई और यह रूम है इसके अंदर दोस्तों मैंने पाइपिंग कर दी थी यह देख सकते हैं यहां पर बस यहां पर फैन बॉक्स है और यहां से बस पाइप उतारा गया है और फिर एक जक्शन बॉक्स के साथ नी से 12 मॉडूल उतार लिया गया है फिर यहां पर एक सव मॉडूल उतारा गया इस साइट से जो फैन बॉक्स से आया है और इस साइट से मैंने उतार लिया एक जक्शन बॉक्स के साथ सव मॉडूल का तो अब देखिए दोस्तों इसी तरह दूसरे रूम के अंदर हम करने भी इसके अंदर देख सकते हैं इस नूइंडर वूद्ट रहा फे नächst कि दोने यहां पर यहां पर छे immediately बॉक्स फिर यहां पर इस तरह से लेकर वहां पर जक्षन बॉक्स फिर हम नीचे 12 मॉडूल का उतारने वाले इसमें इतने ही पॉइंट है बस सामने दे रखा है वह प्लास्तर वाले मिस्त्री विजिस साब से करेंगे क्योंकि वहां पर बस कोई जक्षन बॉक्स नहीं लगाना है ठीक है यहां पर इतना करने वाले हैं हम और फिर देखिए एक और है यह इस्टोर रूम चोटा सा है और इसके अंदर भी आने वाला है तो सारी सेजिये मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर सुरू से अन तक जरूर देखिए इस वीडियो को यहां पर दोस्तों मैंने सरी पा रही है दिखा रहा हूं आप यहां पी एक पाइप ड्रॉप की गई है यहां से मैंने यहां पी और फिर यहां पी एक जक्षन बॉक्स है फिर यहां से देखिए यहां पे देखिए एक और पर Jackson box फिर एक बोला उत्रेगा 1PıRato which मैं बताने वाला हूँ आपको वहां से ईस पूरे रूम की फूरे मकान की मैं अंदरांड बाइपींग बताने माला हूं नेक्सपार्ट में ये पार्ट वन है नेक्स पार्ट भी मैं जल्दी से अप्लोड कर लूँगा और मेरे सामें को सब्सक्राइब कर ले बैल आइजिंग को प्रेश करते इसके अंदर हमने वहां से एक जक्षन फिर जक्षन फिर 12 मोडल बोर्ट इतना